आर्यन खान ड्रग्स केस की जांच कर रहे एनसीबी के जोनल डायरेक्टर Sameer Wankhede की मुश्किलें बढ़ गई हैं। आठ करोड़ की रिश्वत के आरोपों के बाद अब उनके खिलाफ इंटरनल इंक्वायरी का आदेश जारी किया गया है। विभागीय जांच का ये आदेश नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के डीजी ने जारी किया है। अब वानखेड़े के खिलाफ एनसीबी की विजिलेंस टीम जांच करेगी। Sameer Wankhede की मुश्किलें एक नहीं बल्कि दो तरफ से बढ़ी हैं। एक तरफ जहां खुद एनसीबी की तरफ से उनके खिलाफ जांच की जाएगी, तो वहीं अब प्रभाकर सैल के हलफनामे के बाद मुंबई पुलिस भी उनके खिलाफ उगाही के आरोप के तहत जांच शुरू कर सकती है। हालांकि इस केस की एक सबसे बड़ी बात की तरफ किसी का ध्यान नहीं जा रहा, क्योंकि आरोप लगा है कि आर्यन खान के लिए शाहरुख खान से ये 25 करोड़ रुपए की रिश्वत मांगी गई थी, लेकिन कोई इस पर जांच करने की बात नहीं कह रहा। अगर रिश्वत मांगी जाती तो क्या शाहरुख अब तक चुप बैठते? क्या उनके वकील इस बात को कोर्ट में नहीं उठाते? कहीं ना कहीं Sameer Wankhede पर आरोप लगाने वाले प्रभाकर की बातों में बड़ा झोल नजर आता है। फिलहाल जो भी हो, जांच के बाद ये साफ हो जाएगा कि Sameer Wankhede को फंसाया जा रहा है या फिर उन पर जो आरोप लगे हैं वो वाकई में सही हैं। इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।